नमस्कार दोस्तों, सुशांत सिंह की मृत्यु के बाद सिनेमा प्रेमियों में एक गहरी निराशा का भाव है और जो लोग सिनेमा में रुचि नहीं रखते हैं वो भी एक युवा कलाकार की मृत्यु के बाद स्तब्ध हैं। बहुत सारे आउटसाइडर्स की तरह सुशांत की पहली भी उलझी हुई नजर आ रही थी, लेकिन कंगना की वीडियो के बाद, कंगना ने एक वीडियो जारी किया, उसके बाद Bollywood के काम करने के तरीके और वहाँ की कुछ हस्तियों पर सवालिया निशान खड़े होते हैं।
करते हैं। जो बंदे ने स्टैनफोर्ड की स्कॉलरशिप, वो रैंक होल्डर है in his entrance for engineering, उसका दिमाग कमजोर कैसे हो सकता है? अगर आप देखें उनके कुछ लास्ट पोस्ट, वो क्लियरली कह रहे हैं कि लो, लोगों को बैक कर रहे हैं कि प्लीज मेरी फिल्में देखो, मेरा कोई गॉड फादर नहीं है, मुझे निकाल दिया जाएगा इस इंडस्ट्री से। अपने इंटरव्यू में वो जाहिर कर रहे हैं कि मुझे क्यों नहीं ये इंडस्ट्री अपनाती है।
kangna ranaut अपनी फिल्मों और बेबाक राय देने और सच बोलने के लिए जानी जाती हैं। सुशांत सिंह राजपूत की मृत्यु के बाद कंगना ने एक वीडियो जारी किया है और बताया है कि सुशांत की मृत्यु एक आत्महत्या नहीं बल्कि साजिश के तहत की गई हत्या है। Bollywood के जिस काले सच को बताने में बड़े-बड़े अभिनेता साहस नहीं कर पाते, उसे कंगना ने कहने की हिम्मत दिखाई है। वीडियो में हमें वो सच सुनने को मिला है जो अभी तक केवल एक अफवाह के तौर पर ही माना जाता था। इस संदेश में फिल्म इंडस्ट्री के बड़े-बड़े नामों पर प्रश्न चिन्ह खड़े हुए हैं, जिनमें करण जौहर, सलमान खान और संजय दत्त शामिल हैं। साथ ही साथ इंडस्ट्री की नैतिकता और काम करने के तरीके पर भी गंभीर सवाल खड़े हो रहे हैं। कंगना एक लॉबी की तरफ इशारा करती हैं जो अपने कैंप के लोगों को ही अपने यहाँ पैर जमाने का मौका देती है। वो कहती हैं कि परिवारवाद, जिसे nepotism कहते हैं, के कारण सुशांत को भी काम नहीं मिल रहा था। सिर्फ काम मिलने का सवाल ही नहीं, बल्कि अवार्ड से लेकर फिल्म पत्रकार तक इस गिरोह में शामिल होते हैं। सुशांत के नशे की आदत पर लिखने वालों को कभी संजय दत्त के नशे की आदत पर लिखने की हिम्मत क्यों नहीं होती है? बड़े-बड़े प्रोडक्शन हाउसेज ने सुशांत को बैन कर दिया था। लोग फिल्म वालों के बच्चों को काम देने में प्रेफरेंस देते हैं, लेकिन किसी एक एक्टर को बैन करने का क्या मतलब? इसका कारण यह है कि सुशांत ने एक बार nepotism पर हल्की टिप्पणी कर दी थी। बात सुनने में यह भी आई थी कि सलमान खान सुशांत से नाराज हैं। अब सलमान भाई जो फुटपाथ के मजदूरों और काले हिरन की हत्या के बाद एक संत महात्मा तो हैं ही, जिनके श्राप का असर तो होगा ही, वो चाहे विवेक ओबेरॉय हो, ऐश्वर्या राय हो या फिर अरिजीत सिंह हो, जो भी उनकी नज़रों में गिर जाता है तो उसे उठने में टाइम तो लगता ही है। इसका कारण था सूरज पंचोली और सुशांत के बीच का विवाद। सूरज पंचोली आदित्य पंचोली का बेटा, जिसे सलमान ने लॉन्च किया था, जिसे जिया खान MURDER केस में जेल भेजा गया था। फिल्म इंडस्ट्री के करीबी और कांग्रेस नेता संजय निरुपम के ट्वीट से भी यह बात पता चलती है। उन्होंने कहा था कि छिछोरे मूवी हिट होने के बाद सुशांत ने सात फिल्में साइन करी थी, लेकिन छः महीने में सभी फिल्मों से उन्हें हटा दिया गया। आखिर क्यों? मृत्यु के बाद कोई भी स्टार सुशांत के घर नहीं गया कोरोना के कारण। अरे नहीं, ऋषि कपूर के टाइम भी कोरोना था, पर सभी गए थे। बहुत कम ही एक्टर ऐसे होंगे जो अपने हिंदुत्व का प्रदर्शन ऐसे करते हैं जैसे सुशांत ने किया। कर्पूर गौरम करुणावतारम के साथ भगवान शिव की प्रतिमा लगाता है। उसकी डायरी में लिखा मिलता है कि छात्रों को सेना में भर्ती होने के लिए मदद करना चाहता है। स्वामी विवेकानंद के ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री बनाना चाहता है। कैलाश मानसरोवर पर बैठकर ध्यान लगाना चाहता है। जिस प्रकार का बहिष्कार फिल्म इंडस्ट्री में सुशांत का हुआ, वो बहुत सारे सवाल खड़े करता है। एक फ्रेंड के कमेंट पे उत्तर देते हुए सुशांत ने कहा था कि अगर तुम मेरी फिल्म नहीं देखोगी तो वो लोग मुझे Bollywood से बाहर फेंक देंगे। मेरा कोई गॉडफादर नहीं है।